खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाएं और first India news को सब्सक्राइब कीजिए। विधानसभा का रुख करते हैं, हालांकि इंतजार है औपचारिक ऐलान का, लेकिन यहां पर आंकड़े सामने आ चुके हैं। जिस तरह से एक सौ अट्ठानवे विधायकों ने वोट कास्ट किया, अच्छी बात है, किसी का वोट रिजेक्ट नहीं हुआ, कोई क्रॉस वोटिंग नहीं हुई है। जितने दावे किए जा रहे थे, जो जिसके साथ है वैसा ही यहां नजर आ रहा है। बस इंतजार औपचारिक ऐलान का है। सहयोगी नरेश शर्मा का रुख कर लेते हैं। नरेश, एक सौ अट्ठानवे वोट यहां पर कास्ट हुए, दो विधायकों ने वोट नहीं डाला। इसके बाद जैसा जो कहा जा रहा था शुरुआती दौर से हमारे पास कितने विधायक हैं, कितने साथ हैं, सब वैसा ही है। इंतजार और कितना ऐलान को लेकर?
देखिए, सब सबसे बड़ी खबर यह है कि Congress के दोनों उम्मीदवार चुनाव जीत चुके हैं।
जी।
KC Venugopal और Neeraj Dangi अब राज्यसभा में जाएंगे और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से Rajendra Gehlot चुनाव जीते हैं।
हम्म।
और जो फर्स्ट इंडिया ने आज दोपहर में आंकड़े बताए थे, उस आंकड़े से एक भी वोट इधर उधर नहीं हुआ है, वही जीत का अंतर रहा है, उतने ही वोट मिले हैं।
हम्म।
चौंसठ वोट मिले हैं KC Venugopal को, Neeraj Dangi को मिले उनसठ वोट, इसके अलावा Rajendra Gehlot को चौवन वोट और ओंकार सिंह लखावत को इक्कीस वोट। अब औपचारिक जो ऐलान है वो होगा, लेकिन जीत हो चुकी है, तय हो चुका है, वोट गिने जा चुके हैं।
हम्म।
और बड़ी चीज़ ये है कि बधाइयों का सिलसिला शुरू हो चुका है। सबसे पहले मुख्य सचेतक महेश जोशी पहुंचे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के पास में, उन्होंने जीत का वो काउंटिंग का परिणाम बताया, जीत का गणित बताया, कितने वोटों जीते हैं।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा KC Venugopal भी मुख्यमंत्री गहलोत के साथ मौजूद है उनके चैम्बर में। मुख्यमंत्री ने उनको बधाई दी है, उप मुख्यमंत्री Sachin pilot ने बधाई दी है, अविनाश पांडे ने बधाई दी है।
हम्म।
और दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो भारतीय जनता पार्टी के खेमे में भी खुशी है, क्योंकि उनका उम्मीदवार भी जीता है। और Rajendra Gehlot को बधाई देने के लिए, उनको शुभकामना देने के लिए जोधपुर से लोग यहाँ पे पहुंचे हैं।
हम्म।
तो जिस तरह से हमने सबसे पहले बताया था कि जीत तय है, कितने वोट मिलेंगे ये भी बताया था, उतने वोट ही मिले हैं।
हम्म।
और अब ये कह सकते हैं कि जो चुनाव परिणाम आ चुका है, जीत हो चुकी है और तीन नौ उम्मीदवारों के नाम तय हो चुके हैं।
हम्म।
Rajendra Gehlot के समर्थक, एक बार पहले हम अपडेट कर दें आपको, Rajendra Gehlot के समर्थक हैं वो आए हैं जोधपुर से और उनको बधाई देने के लिए। क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम कमलेश दाधीच है।
आपके जो आपके प्रशंसक नेता है वो चुनाव जीत गए, कैसा लग रहा है आपको?
सर ये बहुत हर्ष का विषय है और सबके लिए हर्ष का विषय है और हमारे लिए तो विशेषकर हम जोधपुर से बधाई देने के लिए आए हैं सर को।
आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है सर, और बधाई देने के लिए हम जयपुर आए हैं सर।
क्या लेके आए हो वो? उनको शुभकामना देने के साथ कुछ लाए हो आप?
हाँ, फूल माला साफा लेकर आए हैं।
साफा लाए हो आप भी? साफा लाए हो?
फूल माला साफा लेके आए हैं।
जोधपुरी तरीके से स्वागत करेंगे उनका? बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल जोधपुरी तरीके से स्वागत करेंगे।
तो देखिए, Rajendra Gehlot के समर्थक है, Rajendra Gehlot है, अब राज्यसभा में जाएंगे, जोधपुर से आते हैं और जोधपुर से इनके समर्थक आए हैं। दूसरी तरफ Congress में Neeraj Dangi के जो समर्थक है वो भी यहाँ पे मौजूद है, वो भी यहाँ पे आए हैं।
हम्म।
और आप मेरे पीछे जो है वो काफ़ी बड़ी संख्या में समर्थक है, कुछ देर में सामने भी आएंगे। इसके अलावा विधानसभा के बाहर भी विधानसभा के बाहर भी जो है वो बड़ी संख्या में Neeraj Dangi के समर्थक आए हैं और उनको बधाई देने के लिए, उनको शुभकामना देने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो अब हम ये कह सकते हैं कि जो जीत है वो हो चुकी है। कौन राज्यसभा में जाएगा, ये तय हो चुका है, औपचारिक रूप से तय हो चुका है। हालांकि प्रमाण पत्र कुछ देर में दिया जाएगा जब KC Venugopal और Neeraj Dangi निर्वाचन अधिकारी के चैम्बर में जाएंगे। और दूसरी बात ये बताएं कि विधानसभा के बाहर भी अब हलचल है, वो लगातार तेज हो चुकी है। हम सुबह से यहाँ पे नज़र लगाए हुए हैं, तमाम जो जगह जगह आप देख सकते हो कि लोग उनके समर्थक भी कई जगह हमें नजर आए थे। और अब कैसे इंतज़ार इस बात का है जब उनके जो सांसद, राज्यसभा सांसद उनके सामने आएंगे, उनको बधाई देंगे, जीत का जश्न होगा, परिजनों में भी खुशी का माहौल है। और आपने खुद तस्वीरें देखी है कि किस तरह से Neeraj Dangi का परिवार हो या चाहे Rajendra Gehlot के घर में किस तरह से खुशियां है वो लगातार मनाई जा रही है। उनके प्रशंसकों में खुशी का माहौल है, मिठाइयाँ बंटने का सिलसिला शुरू हो चुका है, बधाइयाँ देने का सिलसिला शुरू हो चुका है, चाहे वो सोशल मीडिया हो, अन्य कोई माध्यम हो, तमाम जो उनके प्रशंसक है, कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी और Congress के, वो बधाई दे रहे हैं।
हम्म
बधाई देने का सिलसिला शुरू हो चुका है। कुछ देर में हम ये भी देखेंगे कि Rajendra Gehlot है या KC Venugopal है, Neeraj Dangi, उन तमाम नेताओं से हम बात करने की कोशिश करेंगे जब वो बाहर आएंगे अपना प्रमाण पत्र लेके।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अब तक की बड़ी खबर यही है कि चुनाव परिणाम आ चुका है। KC Venugopal, Neeraj Dangi Congress से जीत गए हैं, Rajendra Gehlot भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जीते हैं, राज्यसभा में जाएंगे।
बिल्कुल, और ये दोपहर में ही आंकड़े आपने दिए थे नरेश जी कि इतने वोट यहाँ पर मिल सकते हैं और इतनी संभावना, हालांकि अभी भी इंतजार औपचारिक ऐलान को लेकर है, लेकिन यहाँ पर जिस तरह से बधाइयों का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। लेकिन ठीक है, Rajendra Gehlot जीतेंगे, ये BJP पहले से ही आश्वस्त थी कि उनका जीतना तय है, दो Congress की भी सीट जीत। लेकिन इस बीच अगर इन दस दिनों की बात करें नरेश जी, बहुत कुछ है जो देखने को मिला, बहुत सारी संभावनाएं बन रही थी, परिणामों को लेकर भी कहा जा रहा था कि क्या वोट क्रॉस वोटिंग को लेकर बात कही जा रही थी, हॉर्स ट्रेडिंग को लेकर बात कही जा रही थी। कह सकते हैं कि जैसा जो पार्टी अपने विधायकों को लेकर कह रही थी उतने ही वोट सामने है, कोई इधर से उधर नहीं, कोई वोट यहां पर रद्द नहीं, कहीं कोई त्रुटि नहीं।
बिल्कुल, देखिए हम कह सकते हैं कि आज का जो चुनाव परिणाम है उसमें कह सकते हैं कि अशोक गहलोत की सियासी जादूगरी एक बार फिर से सामने आई है।
हम्म हम्म
जो जादूगरी उन्होंने राजनीति में जो जिसके लिए वो माहिर है, वही जादूगरी एक बार फिर उन्होंने दिखाई है राज्यसभा चुनाव में, क्योंकि जितने वोट उनके सरकार को समर्थन दे रहे हैं उतने वोट उन्होंने राज्यसभा चुनाव में जो है वो कैंडिडेट को दिलाए हैं और एक सूत्र में बांधे रखा।
हम्म
ये बड़ी चीज़ है। न केवल Congress के तमाम विधायक एक साथ रहे, कई तरह की चर्चाएं थी, लेकिन उन सभी चर्चाओं को निर्मूल साबित करते हुए अशोक गहलोत ने सभी को एक साथ रखा।
हम्म
तेरह निर्दलीय विधायक, बहुत कम होता है ऐसा कि जब इतने निर्दलीय, जितने भी निर्दलीय विधायक है सभी एक साथ समर्थन दे।
हम्म
तेरह निर्दलीय विधायक अशोक गहलोत को समर्थन दिए। बीटीपी के दो विधायक, माकपा का एक विधायक, दूसरा विधायक हालांकि वोट देने नहीं आया। तो इस तरह से कह सकते हैं कि जो गणित थी, जितना दावा था उतने वोट मिले हैं, एक भी वोट का हेरफेर यहाँ पे नहीं हुआ है। तो ये सबसे बड़ी सियासी जीत कह सकते हैं और इस जीत के मायने दिल्ली तक जाएंगे, इस जीत के मायने पूरे देश की राजनीति।
हम्म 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 चलिए चलिए नरेश जी, लौटेंगे वापस आपके पास।